Hello everyone, welcome to Quant Study.
So ये है हमारे Sankalp बैच का लेक्चर नंबर फाइव।
और आज हम कंटिन्यू करेंगे परसेंटेज, जिसमें हम पढ़ेंगे परसेंटेज का पार्ट टू। आज के जो पार्ट में है हम कुछ बिगिनर लेवल के क्वेश्चंस पढ़ेंगे और कुछ नए कंसेप्ट्स भी सीखेंगे। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हम फेसबुक और इंस्टा पर भी एक्टिव हैं, डायरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं। जल्दी से हर हर जगह हमें फॉलो कर लीजिए और कोई भी अपडेट मिस मत कीजिए।
सो ये रहा पहला क्वेश्चन। ये नया कंसेप्ट है, कंसेप्ट ऑफ इंक्रीज और डिक्रीज इन ए नंबर। तो हमारा क्वेश्चन कहता है A is increased by 25%, find the new value of A with respect to old value. तो हमारा सोल्यूशन रहा ये नीचे। अब इस कंसेप्ट का क्या है, जब भी आपको एक नंबर की वैल्यू इंक्रीज़ करने को कही होगी, हम पहले वो ओल्ड नंबर लिखेंगे जो आपको ये दिख रहा है, उसको मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड प्लस न्यूमिनेटर में जो उसको हम एक फ्रैक्शन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, जिसका ये जो अपर पार्ट है जिसको हम न्यूमिनेटर कहते हैं, उसमें अगर वो इंक्रीज़ हो रहा है तो हंड्रेड में हम वो चीज़ प्लस कर देंगे, अगर डिक्रीज़ हो रहा है तो हंड्रेड में हम वो चीज़ माइनस कर देंगे और डिनोमिनेटर एज it is hundred ही रहेगा और इक्वल्स टू का साइन डाल के हम लिखेंगे उसी नंबर की न्यू वैल्यू। ये रहा आपके सामने A old value multiplied by hundred, increase हो रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट से तो हंड्रेड प्लस ट्वेंटी फाइव और डिनोमिनेटर में आ गया hundred is equals to A new value. इनको सॉल्व करेंगे तो हमें दिख जाएगा ए ओल्ड और ए न्यू की value four is to four by five है। इसका मतलब क्या हुआ, अब देखिए हमारे पास एग्जैक्ट वैल्यू तो थी नहीं, इसका मतलब ये हुआ कि अगर फॉर एग्जांपल इन फ्यूचर ये क्वेश्चन थोड़ा और बड़ा होता है और आगे जाके ए ओल्ड की कोई न्यू कोई वैल्यू दी है या ए न्यू की कोई वैल्यू दी है, हम उसको इन वैल्यू से कंपेयर कर सकते हैं। कैसे, इस, इस फ्रैक्शन का मतलब हुआ कि ए ओल्ड जो है, अगर ए ओल्ड फोर यूनिट्स था, यानी ए की वैल्यू अगर पहले फोर यूनिट्स थी तो ए की जो न्यू वैल्यू होगी वो फाइव यूनिट्स होगी। ठीक है, अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये आ गया कंसेप्ट डिक्रीज का, पिछला मैंने इंक्रीज का बताया, अब ये आ गया डिक्रीज का। क्वेश्चन है B is decreased by ten percent, what is new value of B with respect to old value. Solution वही चीज़, बी की ओल्ड वैल्यू लिखी, मल्टीप्लाई किया, अब इसमें डिक्रीज हो रहा है तो फ्रैक्शन के हम न्यूमिनेटर में हंड्रेड से माइनस करेंगे और डिनोमिनेटर एज it is hundred ही रहा तो इज इक्वल्स टू का साइन डाल के बी की न्यू वैल्यू। तो नीचे सॉल्व करते हुए हम देखेंगे बी की ओल्ड वैल्यू अगर टेन यूनिट्स होती तो बी की न्यू वैल्यू नाइन यूनिट्स हो जाएगी। यही था इंक्रीज डिक्रीज का कंसेप्ट। अब इसके बेस पे हम आगे क्वेश्चंस करेंगे।
सो ये रहा पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन कहता है कि सुरेश के वॉलेट में टू हंड्रेड रुपीज़ थे। उसने क्या किया, अपने जो वॉलेट में अमाउंट था उसको ट्वेंटी परसेंट से इंक्रीज़ कर दिया। थोड़ी देर बाद उसने अपने जो जो अब नया अमाउंट है अपने उसके वॉलेट में उसको ट्वेंटी फाइव परसेंट से और इंक्रीज़ कर दिया। अब बताइए हमें कि उसके अकाउंट, उसके वॉलेट में अब फाइनल अमाउंट कितनी होगी। ये क्वेश्चन, ये वीडियो एक बार आप पॉज कीजिए, ट्राई करके देखिए, जो मैंने आपको अभी कंसेप्ट बताया वही लगा के देखिए। अगर आपसे बन जाता है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं बनता तो सोल्यूशन अब मैं आपको इसका दिखाने जा रहा हूँ। सो ये रहा सोल्यूशन। हमने सोल्यूशन में लिखा इनिशियल मनी उसके वॉलेट में थी टू हंड्रेड रुपीज़। पहला इंक्रीमेंट हुआ बीस परसेंट का, तो हमने लिख दिया जो मैंने आपको बताया था इंक्रीमेंट हो रहा है तो फ्रैक्शन के न्यूमिनेटर में हमने हंड्रेड में ट्वेंटी प्लस किया, हमारे पास हंड्रेड ट्वेंटी आ गया और डिनोमिनेटर तो हंड्रेड ही रहेगा। हमने इसको अभी सॉल्व नहीं किया क्योंकि अभी एक और इंक्रीज होना है। नेक्स्ट लाइन देखिए, सेकेंड इंक्रीज हो रहा है ट्वेंटी फाइव परसेंट से, वही जो मैंने रेड पोर्शन लिखा हुआ है one twenty five by hundred, ठीक है, वो वो चीज़ आ गई। उसके बाद अब हमने इसको सॉल्व करना शुरू किया। जब हम इसको कंप्लीट सॉल्व करेंगे हमारे पास आ जाएगा कि थ्री हंड्रेड आ जाएगी एक नई वैल्यू। ये थ्री हंड्रेड क्या है? ये थ्री हंड्रेड वो वैल्यू है जो उसके इनिशियल मनी में दो इंक्रीमेंट्स हुए और अब उसके पास वॉलेट में ये फाइनल मनी है। तो उन्होंने यही पूछा है कि इनिशियल मनी से कितने परसेंट मोर, ये जो मोर वर्ड है इसका बहुत सिग्निफिकेंस है, मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था। इनिशियल मनी से कितने ज़्यादा पैसे हैं ये हमें परसेंटेज में बताना है। परसेंटेज में बताना है तो वैसे तो हम ये क्वेश्चन खुद भी कर सकते थे, मतलब जब मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में ही कि जब परसेंट और रेशियो में वैल्यू पूछी होती है आंसर में तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। बट सिंस ये टू हंड्रेड बहुत ईजी नंबर है और बहुत छोटा नंबर है तो हमने इसको सीधा ही सीधे सीधा ही सॉल्व कर लिया। अगर कोई बड़ा नंबर होता तो हम हंड्रेड लेके भी सीधा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते थे। तो अब आ गया हमारे पास इंक्रीज इंक्रीज इन मनी क्या है, थ्री हंड्रेड माइनस टू हंड्रेड, जो आ गया हंड्रेड रुपीज़। और इसकी परसेंटेज निकालेंगे हंड्रेड डिनोमिनेटर में कौन सी चीज़ आएगी, जो पहली अमाउंट थी, क्योंकि उसके रिस्पेक्ट में हमें बताना है ना कि कितना इंक्रीज हुआ। डिनोमिनेटर में आ गई टू हंड्रेड जो कि इनिशियल मनी थी, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे परसेंटेज निकालने के लिए तो हमारे पास आ जाएगा फिफ्टी परसेंट इसका आंसर। ये आया नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी सेम चीज़ पे है, इंक्रीज़ के पॉपुलेशन आप देख रहे हो ए और बी की इंक्रीज़ हो रही है टेन परसेंट से, अच्छा ए की हो रही है टेन परसेंट से, बी की हो रही है ट्वेंटी परसेंट से रिस्पेक्टिवली। नाइनटीन नाइन्टी नाइन है था पुराना ईयर, टू थाउजेंड है न्यू ईयर। हमें बताना है कि ओवरऑल टोटल पॉपुलेशन में कितना इंक्रीज़ हो रहा है अगर ये आई नेक्स्ट कंडीशन, इफ़ टू थाउजेंड में दोनों विलेजेस की जो पॉपुलेशन है वो बराबर होगी। एक बार वीडियो को पॉज करिए और ट्राई कीजिए। एक हिंट दे देता हूँ कि आपने वैसे ही ए को ए की इंक्रीज़ करनी है, बी की इंक्रीज़ करनी है। जब इंक्रीज़ करने के बाद टू थाउजेंड की वैल्यू होगी ना, उनको कुछ भी करके बराबर करने की कोशिश करना। जब वो चीज़ें बराबर हो जाएगी आपको पुरानी वैल्यूज़ भी मिल जाएंगी, नई वैल्यूज़ भी मिल जाएंगी, आप उसके हिसाब से आंसर निकाल सकते हो। वीडियो को पॉज कीजिए और ट्राई कीजिए। अब मैं आपको इसका सोल्यूशन दिखाने जा रहा हूँ।
ये रहा। अगर आपने पिछली वीडियो देखी हो तो आपको याद है मैंने आपको एक इस कंसेप्ट से भी क्वेश्चन कराया था जिसमें twelve one by two percent था, जिसको हम वन बाई एट एट लेते थे। जिन्होंने पिछली वीडियो नहीं देखी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप एक बार उस वीडियो को देख लो। अब हमने क्या लिखा, टेन परसेंट हमें पता है वन बाई टेन की ब-, ब-, होती है, हो, बराबर होती है अगर हम फ्रैक्शन में लिखें तो। डिनोमिनेटर क्या होता है, डिनोमिनेटर हमेशा जो पुरानी वैल्यू होती है या फिर हम इसको कहें कि जो ओवरऑल वैल्यू होती है, डिनोमिनेटर हमेशा वो होती है जिससे हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अब जो ऊपर क्या है क्वेश्चन में, क्या है, इंक्रीज्ड बाय टेन परसेंट, तो ऊपर वाला जो नंबर होगा ना, जो न्यूमिनेटर होता है, वो इंक्रीज इन पॉपुलेशन होगा। देखिए ओल्ड पॉपुलेशन थी टेन, इंक्रीज हुई उसमें एक, तो न्यू पॉपुलेशन क्या होगी, इलेवन। सिमिलरली ट्वेंटी परसेंट क्या होता है, वन बाय फाइव होता है। ओल्ड पॉपुलेशन थी फाइव, अब इसमें इंक्रीज हो रही है कि डिक्रीज हो रही है बी में, ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज, दोनों में इंक्रीज हो रही है। तो ये जो वन होगा ये ऐड होगा फाइव में और हमारे पास न्यू पॉपुलेशन आ जाएगी सिक्स। ये राइट साइड में देखिए मैंने लिखा हुआ है, ए की नाइनटीन नाइन्टी नाइन की पॉपुलेशन थी टेन, ए की टू थाउजेंड की पॉपुलेशन थी इलेवन, वैसे ही बी की नाइनटीन नाइन्टी नाइन की पॉपुलेशन थी फाइव, बी की टू थाउजेंड की पॉपुलेशन है सिक्स। अब नेक्स्ट स्लाइड। अब हमें क्या कहा है उन्होंने, कंडीशन, क्वेश्चन के लास्ट में एक कंडीशन दे दी थी कि भाई टू थाउजेंड में ए और बी की पॉपुलेशन बराबर होनी चाहिए, यानी हमें ग्यारह को छः के बराबर करना है, छः को ग्यारह के बराबर करना है, कुछ भी करके। तो हम क्या करेंगे, ऊपर वाले टर्म्स को सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे, नीचे वाली टर्म को इलेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे। नीचे देखिए अब आपको दिख रहा है ए और बी की टू थाउजेंड की पॉपुलेशन बराबर है, सिक्सटी सिक्स ऊपर भी है, सिक्सटी सिक्स नीचे भी है। तो अब हम इसको मान लेंगे कि इन यही जो वैल्यूज़ हैं यही एग्जैक्ट वैल्यूज़ है, क्योंकि हमें इन दी एंड परसेंटेज पे ही काम करना है, हमें एग्जैक्ट वैल्यूज़ को लेने की ज़रूरत नहीं है, हम इन्हीं को एग्जैक्ट वैल्यूज़ मान लेंगे। अब सम करते हैं, नाइनटीन नाइन्टी नाइन में टोटल पॉपुलेशन आ गई वन हंड्रेड फिफ्टीन, जो कि हमने सिक्सटी और फिफ्टी फाइव का सम किया। टू थाउजेंड में टोटल पॉपुलेशन आ गई वन थर्टी टू, जो कि हमने सिक्सटी सिक्स का सम किया। अब टोटल पॉपुलेशन नाइनटीन नाइन्टी नाइन एक सौ पंद्रह, टोटल पॉपुलेशन टू थाउजेंड एक सौ बत्तीस, इन दोनों में अब हमें इंक्रीज़ बताना है, क्योंकि क्वेश्चन में पूछा है कि कितनी इंक्रीज़ हुई है। तो इंक्रीज़ क्या होता है, मैंने आपको बताया था, इंक्रीज़, डिक्रीज़, ग्रेटर, लेसर, इन सब में हमेशा माइनस होंगे। तो वन थर्टी टू से वन हंड्रेड फिफ्टीन बड़े से छोटा नंबर माइनस किया, हमने देखा कि टू थाउजेंड में सतारह की पॉपुलेशन इंक्रीज़ हुई है एज़ कंपेयर टू नाइनटीन नाइन्टी नाइन, और इसी की हमें परसेंटेज निकालनी है। न्यूमिनेटर में आ गया सतारह, डिनोमिनेटर में आ गया किसके रिस्पेक्ट की बात की गई है, नाइनटीन नाइन्टी नाइन के रिस्पेक्ट की बात की गई है। तो नाइनटीन नाइन्टी नाइन की पॉपुलेशन हम डिनोमिनेटर में लिखेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, सॉल्व करने पे आएगा three forty by twenty three percent.
ये रहा हमारा एक और क्वेश्चन न्यू इंक्रीज डिक्रीज के फॉर्म में। तो क्वेश्चन कहता है कि सपोज कर लीजिए पहली कोई एक फ्रैक्शन थी, हमें नहीं पता क्या फ्रैक्शन थी, उसमें न्यूमिनेटर को हमने इंक्रीज़ किया 300% से, न्यूमिनेटर होगी ऊपर वाली जो फ्रैक्शन की ऊपर वाली टर्म होती है, और डिनोमिनेटर को भी इंक्रीज़ किया 150% से, डिनोमिनेटर होती है नीचे वाली फ्रैक्शन। तो न्यू फ्रैक्शन जो हमारे पास आई वो थी फाइव बाई एट। हमें ओरिजिनल फ्रैक्शन देख बतानी है क्या है, हमें नहीं पता ओरिजिनल फ्रैक्शन क्या थी, वो हम निकालेंगे। अब हमने सपोज कर लिया जो ओरिजिनल फ्रैक्शन थी उसका न्यूमिनेटर एन था, डिनोमिनेटर डी था। एक्स वाई लेने की ज़रूरत नहीं है, चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं, ऐसे अल्फ़ाबेट्स लो जो आपको याद रहें। ओरिजिनल फ्रैक्शन क्या आ गई, एन बाई डी। अब न्यू फ्रैक्शन क्या होगी, न्यू फ्रैक्शन क्या होगी, जो ओल्ड फ्रैक्शन थी उसमें न्यूमिनेटर में जो है 300% का इंक्रीज़ हो रहा है। मैंने आपको बताया था कि जितने परसेंट का भी इंक्रीज़ होगा आप 100 में ऐड कर देंगे। 100 में ऐड किया आपने 300, आपके पास आ गया 400 न्यूमिनेटर और 100 तो डिनोमिनेटर रहेगा ही रहेगा। इसको सॉल्व करेंगे, 4n आ गया हमारे पास न्यू न्यूमिनेटर, न्यू फ्रैक्शन का न्यूमिनेटर। वैसे ही हमने ओल्ड डिनोमिनेटर में 150, 100 में 150 ऐड किया, 250 आ गया, डिवाइडेड बाय 100 ही रहेगा और हमारे पास न्यू डिनोमिनेटर आ गया फाइव डी बाई टू। अब हमने ये वैल्यूज़ पुट की, हमारे पास न्यू फ्रैक्शन आ गया four N upon five D by two. मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था लास्ट क्वेश्चन में कि फ्रैक्शंस को हम कैसे सॉल्व करते हैं। तो फाइव डी बाई टू, ये जो टू है फाइव डी का डिनोमिनेटर जो है ये हम फोर में मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा eight N by five D new fraction. पर क्वेश्चन में हमें न्यू फ्रैक्शन की एक वैल्यू भी दी हुई है जो कि है फाइव बाई एट। हम इन दोनों को कंपेयर करेंगे, यानी eight N by five D की वैल्यू ही फाइव बाई एट होगी। क्रॉस मल्टीप्लाई किया, हमारे पास एन बाई डी की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटी फोर। और आपको याद होगा क्वेश्चन के स्टार्टिंग में एन बाई डी क्या थी, ओल्ड फ्रैक्शन थी। तो ये आ गया हमारा आंसर। अब हम नए टाइप के क्वेश्चन करेंगे। ये क्वेश्चन है सैलरी बेस्ड, कुछ मुश्किल नहीं है, सेम कंसेप्ट है, बस आपने करते जाने हैं। एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और ट्राई कीजिए ये क्वेश्चन, मुझे लगता है आपसे हो जाएगा। अगर नहीं भी होगा तो मैं आपको इसका आंसर बताने लगा। सो क्वेश्चन हमारा कह रहा था कि एक बंदे ने अपनी जितनी भी इनकम थी, हमें नहीं पता कितनी थी, उसका 25% लिया और उसका रेंट दे दिया। अब जो उसके पास बची हुई, ये जो रेड वर्ड मैंने लिखा हुआ है रिमेनिंग, यहाँ तो मैंने हाईलाइट किया है, पर आपने इस वर्ड का ध्यान रखना है, पेपर के time में ये हाईलाइटेड नहीं होगा, आपको खुद इस वर्ड का ध्यान रखना है। 20% ऑफ रिमेनिंग उसने जो था वो खाने पे लगा दिया, ठीक है, और 10% ऑफ रिमेनिंग यानी पहले 25% दिया, रिमेनिंग में से 20% भी लगा दिया, अब एक और नया रिमेनिंग आया, उसके पास कितना बचा, उसमें से भी 10% उसने घूमने फिरने, ट्रैवलिंग या फिर जो भी होगा उस पर लगा दिया।
अब ये सब करने के बाद उसके पास एंड में 8100 रुपीज़ ही बचे। हमें उसकी टोटल इनकम बतानी है। अब एक चीज़ देखिए, टोटल इनकम खुद में तो 100% ही होगी, हम उसको 100 ही एज्यूम कर लें क्योंकि हम क्वेश्चन को 100 लेके करते हैं, एंड में हम जो भी सेविंग की वैल्यू आएगी उसको 8100 से कंपेयर कर देंगे। तो हमने क्या किया, उसकी टोटल इनकम को 100 एज्यूम कर लिया। अब 100 का 25% क्या होगा, 25 ही होगा। वो उसने लगा दिया हाउस रेंट पे, और उसके पास कितना बचा अभी, पहले, पहली स्पेंड, स्पेंडिंग करने के बाद उसके पास बचा 75 रुपीज़। अब 75 में से उन्होंने कहा कि 20% जो है वो तो उसने खाने पे लगा दिए। 20% क्या होता है, वन बाई फाइव होता है। हमने 75 को वन बाई फाइव से डिवाइड किया, हमारे पास आ गया 15। तो हमें पता चल गया कि उसने 75 में से 15 रुपीज़ जो थे वो लगा दिए खाने पे। अब उसके पास कितने बचे, 75 में से 15 माइनस करोगे 60 बचे। अब इस 60 में से भी उन्होंने कहा है कि इस 60 का भी उसने 6%, क्योंकि उन्होंने रिमेनिंग की बात की है और रिमेनिंग क्या था 60, 60 का उसने जो 10% है वो लगा दिया खाने पे। तो 60 का 10% क्या होगा, 6, वो उसने खाने पे लगा दिया। तो उसके पास बचा कितना, 60 में से 6 माइनस करोगे उसके पास 54 बचा। यही 54 थी उसकी सेविंग। हमने जो सॉल्व किया इसमें हमारे पास नंबर आया 54 सेविंग का। क्वेश्चन में जो दिया है, क्वेश्चन में दिया है 8100 सेविंग का। तो हमने 54 को 8100 से कंपेयर किया, हमारे पास 1 की वैल्यू आ गई 150, और हमें वैल्यू किसकी निकालनी थी, 100 की, क्योंकि हमने क्वेश्चन के स्टार्टिंग में ही अज्यूम किया था टोटल इनकम उसकी 100 है। तो 150 को हम 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा उसकी टोटल सैलरी थी 15,000। ये आ गया सेकंड क्वेश्चन सैलरी बेस पे ही। श्रेया एक लड़की है जिसने, अ, 16% अपनी सैलरी जो है एनजीओ को देने का डिसाइड किया, ठीक है। जब देने का time आया उसकी नीयत बदल गई, उसने कहा कि नहीं मैं पूरी 16% नहीं दूंगी। उसने 6567 रुपीज़ डोनेट किए, जो कि 75% था जो उसने पहले डिसाइड किया था, यानी 16 का भी 75% ही उसने डोनेट किया। अब हमें इसी के हेल्प से बताना है कि श्रेया की मंथली सैलरी क्या है। हम क्या करते हैं, श्रेया की जो मंथली सैलरी है उसको 100 एज्यूम करते हैं, ठीक है। उसकी 100 यूनिट्स आ गई उसकी मंथली सैलरी। उसने स्टार्टिंग में डिसाइड किया कि मैं 16 यूनिट्स जो है वो डोनेट कर दूंगी, उसके पास बचेंगे 84 यूनिट। हमें सेविंग से कोई लेना देना नहीं है, क्वेश्चन में सिर्फ, अ, देने की ही बात हुई है। तो उसने क्या डिसाइड किया था कि 16 यूनिट्स वो डोनेट करेगी। देने के time उसका माइंड बदल गया। उसने क्या कहा, उसने जो डिसाइड किया था उसका उसने six five six seven rupees ही दिया। पर हम जो है अभी एजम्पशंस पे काम कर रहे हैं, तो जब भी हम एजम्पशंस पे काम करते हैं, हमने एज्यूम किया ना 100 यूनिट उसकी सैलरी, तो हम जब भी हम एजम्पशन पे काम करते हैं हम हमेशा परसेंटेज और रेशियो पे वर्क करते हैं, एग्जैक्ट फिगर पे काम नहीं करते। तो हम 6567 पे काम नहीं कर सकते, इसके बजाय हम 75% पे काम करेंगे। स्टेटमेंट कहती है 75% of what she decided earlier.
यहाँ पे आ गया उसने डिसाइडेड, डिसाइड किया था 16 यूनिट देने का। 75% ऑफ 16 जो हम लेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी 12 यूनिट्स। तो यानी कि उसने अपनी सैलरी में से अब 16 यूनिट्स देने के बजाय 12 यूनिट्स देने का फैसला लिया। अब हम कंपेयर करेंगे और वो 12 यूनिट्स की वैल्यू क्या थी, 6567। अब हम कंपेयर करेंगे एज पर क्वेश्चन 12 यूनिट्स की वैल्यू है 6567, 1 की वैल्यू आ गई 6567 डिवाइडेड बाय 12। अब एक चीज़, जब आप क्वेश्चन सॉल्व करने लगोगे, इधर तो आपको पूरा सॉल्यूशन दिख रहा है, जब आप सॉल्व करने लगोगे ना, जब आप, अ, इस पॉइंट पे पहुंच जाओगे, जब आप 12 को 6567 से कंपेयर करोगे, आप कहोगे कि यार 12 तो, अ, इवन नंबर है और 6567 तो ऑड नंबर है, शायद मेरा क्वेश्चन गलत जा रहा है। पर ऐसी हड़बड़ी मत करना, आराम से करना। 1 की वैल्यू लिखी 6567 अपॉइंट 12। अब हम नेक्स्ट पार्ट देखते हैं, क्या पता हमारा क्वेश्चन बिना पॉइंट्स के सॉल्व हो जाए, ठीक है, क्योंकि सैलरी तो कभी पॉइंट्स में हो नहीं ना सकती, तो सैलरी तो एग्जैक्ट फिगर ही होगी। हमने नेक्स्ट चीज़ देखी, इनकम क्या थी, हमने अज्यूम की उसकी 100 यूनिट्स। हमने 6567 डिवाइडेड बाय 12 को 100 से मल्टीप्लाई कर दिया और जब आप इस चीज़ को सॉल्व करोगे आपके पास एक इनकम आ जाएगी जो कि डेसिमल में नहीं होगी, और ये रही वो income 54725 is income of Shreya. अब हम करेंगे next exam based question. Question आपकी स्क्रीन पे है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो इजी क्वेश्चन मेरे लिए है, आप चलो अगर स्टार्ट कर रहे हैं, अगर आपने इसको पहले पढ़ा है तो आप निकाल लोगे, अगर आप इसको फर्स्ट time पढ़ रहे हैं तो फिर भी मैं चाहूँगा कि आप एक ट्राई ज़रूर मारें इस क्वेश्चन की, क्योंकि मैंने हिंट यहाँ पे आपको प्रोवाइड की हुई है। क्वेश्चन कह रहा है कि एक कैंडिडेट है जिसने 30% मार्क्स एग्जाम में स्कोर किए, पर फिर भी इतना मार्क्स लेने के बाद भी वो 45 मार्क्स से फेल हो गया। वहीं एक दूसरा कैंडिडेट है, उसने 42% स्कोर किए और उसके जो मार्क्स थे पासिंग मार्क्स से 45 मार्क्स ऊपर हैं। हमें टोटल मार्क्स बताने हैं एग्जाम के कितने होंगे। और ये रही आपकी हिंट। आपको पता है एक एग्ज़ाम में दो बच्चों जो एग्ज़ाम लिखेंगे उनके अलग-अलग मार्क्स आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं। पर एक चीज़ आप नोटिस करना, आप जो एग्ज़ाम देने बैठे हो और आपका फ्रेंड जो अगर सेम एग्ज़ाम देने बैठा है तो उस एग्ज़ाम के total marks, for example 100 marks का एग्ज़ाम है तो आपके लिए भी 100 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा, आपके फ्रेंड के लिए भी 100 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा। अगर उसके पासिंग मार्क्स 40 हैं तो आपके लिए भी 40 मार्क्स ही होंगे और आपके फ्रेंड के लिए भी 40 मार्क्स ही होंगे। हम उन कंपोनेंट पे काम करेंगे जो सेम होंगे, क्योंकि आप जो मार्क्स स्कोर करेंगे वो अलग-अलग हो सकते हैं, पर अगर ह-, दो इक्वेशंस में हमें कोई सेम एलिमेंट मिल जाए तो हम उनको कंपेयर कर सकते हैं उस सेम एलिमेंट के बेसिस पे। वही चीज़ मैंने लिखी है कि मार्क्स जो है अलग हैं, पर जो पासिंग मार्क्स हैं या फिर जो टोटल मार्क्स हैं वो सेम हैं, तो हम इन दोनों में से किसी एक पर काम करेंगे। पासिंग मार्क्स तो हमें निकाल, अ, मैक्सिमम मार्क्स जो यानी कि टोटल मार्क्स तो हमें निकालने हैं, तो हम क्या करेंगे, पासिंग मार्क्स पे काम करेंगे। एक बार वीडियो को पॉज करो और इसे ट्राई करने की कोशिश ज़रूर करो। अब मैं आपको इसका सोल्यूशन दिखाने जा रहा हूँ।
ये रहा, हमने क्या किया, पहले कैंडिडेट के पासिंग मार्क्स। अब देखिए अगर आप तीस परसेंट पे पास हो रहे हैं, आप क्या कहते हैं यार 45 मार्क्स और आ जा, तीस परसेंट पे आपके परसेंटेज आ रही है, तो आप कहते हैं कि यार 45 मार्क्स और आ जाते तो मैं पास हो जाता। अगर हम उसी थर्टी परसेंट में 45 मार्क्स ऐड कर देंगे तो आप पास हो जाओगे, बिल्कुल हो जाओगे। वैसे ही सेकंड कैंडिडेट सपोज कर लो आपका दोस्त है, उसके पासिंग मार्क्स से 45 मार्क्स ऊपर है, ठीक है, आप उसको कहते हो यार तेरे 45 मार्क्स ऊपर आ गए हैं, तो अगर अपने 45 मार्क्स मेरे को दे दे किसी तरीके से तो मैं भी पास हो जाऊँ, तू भी पास हो जाए, है ना। तो हम क्या करेंगे, वही 42% उसके ऊपर और 45 मार्क्स जो थे वो पासिंग मार्क्स से ऊपर थे, वो हम माइनस करेंगे तो वो भी पासिंग मार्क्स में बन जाएगा। अब दोनों बच्चों के लिए पासिंग मार्क्स तो सेम होंगे, तो हम इक्वेशन को इक्वेट कर देंगे। इक्वेट करने के बाद क्या आया, thirty percent plus forty five is equals to forty two percent minus forty five. Percentage percentage हम एक साइड ले जाएंगे और न्यूमेरिकल वैल्यू न्यूमेरिकल वैल्यू हम एक साइड ले जाएंगे। ये करने के बाद हमारे पास ट्वेल्व परसेंट की वैल्यू आ जाएगी नाइन्टी। यहाँ से हम वन परसेंट की वैल्यू निकाल लेंगे। अब हमें पता है मैक्सिमम मार्क्स खुद में हंड्रेड परसेंट होते हैं, तो हमें हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है। अगर हमारे पास वन परसेंट की वैल्यू है तो उसी वैल्यू को हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास हंड्रेड परसेंट की वैल्यू आ जाएगी। यही मैंने यहाँ सॉल्व किया हुआ है। वन परसेंट की वैल्यू है नाइन्टी बाई ट्वेल्व, इसको हमने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और तो सेवन फिफ्टी हमारे पास आ गए मैक्सिमम मार्क्स। ये रहा सेकंड क्वेश्चन एग्जाम बेस्ड। इसमें कहा गया है कि इस एग्ज़ाम में एक एग्ज़ाम था, उसमें एक स्टूडेंट ने फोर्टी परसेंट मार्क्स लिए और दूसरे स्टूडेंट ने फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लिए। अब इसमें देखिए दोनों बंदे पास हो गए हैं, कोई फेल नहीं हुआ है। जिस जो एक बंदा है जिसने फोर्टी परसेंट मार्क्स लिए, उसके मार्क्स जो हैं वो पैंतीस ज़्यादा हैं पासिंग मार्क्स से, और जिसके फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स थे उसके मार्क्स कितने, सिक्सटी ज़्यादा हैं पासिंग मार्क्स से। सेम क्वेश्चन है, आपको ट्राई करना है, मैक्सिमम मार्क्स बताने हैं। ये रहे आपके ऑप्शंस। तो मुझे आप ये आंसर सॉल्व करके मुझे इनका आंसर आप कमेंट में पोस्ट कर करके दिखाइए। अगर आपने ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया मतलब आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया हुआ है। अब ये आ गया नेक्स्ट क्वेश्चन। ये बहुत इजी सा क्वेश्चन है। इसमें हमने क्या किया, रेशियो प्रोपोर्शन को मिक्स किया है बीच में परसेंटेज के साथ और कुछ नहीं किया हुआ। क्वेश्चन कह रहा है कि रेशियो जो है लड़कों और लड़कियों की एक स्कूल में थ्री इज टू टू की है। अब उसमें से जितनी भी वो है, हमें नहीं पता थ्री इज टू टू में लड़के एग्जैक्टली कितने हैं, लड़कियां एग्जैक्टली कितनी हैं। उन्होंने कहा है कि ट्वेंटी परसेंट बॉयज़ जो हैं उनको स्कॉलरशिप मिलेगी और ट्वेंटी फाइव परसेंट गर्ल्स जो हैं उनको स्कॉलरशिप मिलेगी। अब हमें परसेंटेज निकालनी है उन स्टूडेंट्स की जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। अब एक चीज़ बताइए, क्वेश्चन में हमें क्या निकालने को, एग्जैक्ट वैल्यू निकालने को कही है या परसेंटेज निकालने को कही है? ये लिखा है फाइंड परसेंटेज, तो हमें परसेंटेज में आंसर निकालना है। जब भी परसेंटेज और रेशियो में आंसर निकालना होता है तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू पे काम करने की ज़रूरत नहीं है। हमने एज्यूम कर लिया कि भाई थ्री इज टू टू की रेशियो है ना, हमें three is to ratio two की रेशियो मेंटेन करनी है। हमने लड़कों को थर्टी मान लिया, लड़कियों को ट्वेंटी, ट्वेंटी मान लिया।
ठीक है, अब देखिए लड़कों को थर्टी माना, लड़कियों को ट्वेंटी माना। अब उन्होंने क्या कहा है कि ट्वेंटी परसेंट लड़कों को स्कॉलरशिप मिली है, तो कितने परसेंट लड़कों को स्कॉलरशिप नहीं मिली है? एटी परसेंट को। हंड्रेड परसेंट से आप ट्वेंटी परसेंट माइनस करोगे तो एटी परसेंट है। थर्टी का एटी परसेंट क्या होगा? अगर हम इसको हवा में ही सॉल्व करें, आपको पता है एटी परसेंट का परसेंट हटेगा तो हंड्रेड आएगा। आपको एटी के साथ भी एक ज़ीरो दिख रहा है, थर्टी के साथ भी ज़ीरो दिख रहा है, आप वो दो ज़ीरो हंड्रेड के ज़ीरो से कैंसिल कर दो, आपके पास सिर्फ एट इंटू थ्री बचेगा, तो एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, यानी कि तीस में से वो चौबीस लड़के हैं जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा। वैसे ही अगर पच्चीस परसेंट लड़कियों को स्कॉलरशिप मिल रहा है तो पचहत्तर परसेंट यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट लड़कियों को स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा, है ना। तो ट्वेंटी परसेंट का सेवेंटी फाइव परसेंट क्या होगा? ट्वेंटी परसेंट का सेवेंटी फाइव परसेंट जब आप सॉल्व करोगे तो आपके पास आ जाएगा पंद्रह। ठीक है, बीस में से पंद्रह लड़कियों को स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा, तो टोटल स्टूडेंट कितने हो गए जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा? पंद्रह लड़कियां, चौबीस लड़के, तो थर्टी नाइन अब हमारे पास आ गए टोटल स्टूडेंट जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा। अब हमने क्वेश्चन के स्टार्टिंग में अज्यूम किया था टोटल लड़के हैं थर्टी, टोटल लड़कियां हैं ट्वेंटी, तो इन दोनों का सम मिला के टोटल स्टूडेंट फिफ्टी हो गए, है ना, टोटल स्टूडेंट फिफ्टी हो गए। जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा वो थर्टी नाइन स्टूडेंट है। हमने थर्टी नाइन को फिफ्टी से डिवाइड किया, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, तो सेवेंटी एट परसेंट आ गया हमारे पास इसका आंसर। ये क्वेश्चन आप खुद भी कर सकते थे, जिन जिन्होंने खुद किया है बहुत अच्छी बात है, यानी आपको परसेंटेज के कंसेप्ट काफ़ी इजीली क्लियर होते जा रहे हैं। जिन्होंने नहीं किया कोई बात नहीं, एक बार प्रैक्टिस कीजिए, दो बार प्रैक्टिस कीजिए, क्वेश्चंस आ जाएंगे। अब आया ये नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आ गया क्वेश्चन थोड़ा अलग टाइप का, अलग टाइप के सिर्फ वर्डिंग्स हैं और कुछ अलग टाइप का नहीं है, सिर्फ दिखाने में सिर्फ स्टेटमेंट थोड़ी अलग टाइप की है और कुछ नहीं है। इन्होंने कहा है कि कार की प्राइस जो है वो दो लाख रुपए है। उसको जब कंपनी ने इंश्योर किया तो आपको पता है ना कुछ डेप्रिसिएशन होती है अमाउंट में, तो कंपनी ने डेप्रिसिएशन करके बताया कि अगर आपकी कार कल को एक्सीडेंट होता है और टोटल लॉस हो जाती है, हम आपको दो लाख नहीं देंगे, हम उसका एटी फाइव परसेंट ही आपको वापस देंगे। ठीक है, पर जब असली time आया क्लेम लेने का तो कंपनी ने क्या कहा कि नहीं सर, 85% जो हमने एग्रीमेंट में लिखा था वो हम दे नहीं पाएंगे, हाँ जो अमाउंट हमने पहले डिसाइड की थी उसका हम 90% आपको वापस कर देंगे, यानी कि 90% ऑफ 85%। ठीक है, सुनने में कंफ्यूजिंग लग रहा है, सोल्यूशन देखो, सोल्यूशन में आपको ईजी लगने लगेगा। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ आ गई, उन्होंने कहा एक्चुअल प्राइस और जो कंपनी ने बंदे को प्राइस पे की उसमें डिफरेंस क्या है। एक्चुअल प्राइस तो आपको दो लाख पता है, आपको बस कंपनी की प्राइस निकालनी है और उन दोनों को माइनस कर देना है। शुरू करते हैं अपना सोल्यूशन। एक्चुअल प्राइस है दो लाख, कंपनी ने जो उनको प्राइस देने के एग्रीमेंट पे देने की बात की थी वो थी 85%। जब हम सॉल्व करेंगे तो आप, आपके पास आ जाएगा वन लाख सेवेंटी थाउजेंड।
नेक्स्ट चीज़, कंपनी ने वन लाख सेवेंटी थाउजेंड उसको कंप्लीट पे नहीं किया, कंपनी ने उनको ninety percent of one lakh seventy thousand पे किया, ठीक है। Ninety percent of one lakh seventy thousand निकालेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन लाख फिफ्टी थ्री थाउजेंड। अब ये है वो अमाउंट जो कंपनी ने उसको पे की है और ऊपर ये है वो अमाउंट जिसको कंपनी ने उस जो कार की एक्चुअल प्राइस है। इन दोनों का हमने यहाँ डिफरेंस निकाला और जो क्वेश्चन पूछा हुआ है डिफरेंस क्वेश्चन में डिफरेंस में डिफरेंस ही पूछा हुआ है तो वही आ गया। दो लाख में से one lakh fifty three thousand आप निकालोगे तो फोर्टी सेवन थाउजेंड आपके पास आ जाएगा और यही है इस क्वेश्चन का आंसर। तो ये था आज का लास्ट क्वेश्चन। इसके साथ हमारा आज पार्ट सेकंड ख़त्म हुआ। कल हम करेंगे फाइनल पार्ट यानी कि पार्ट थ्री परसेंटेज का, और उसके साथ आपकी परसेंटेज ख़त्म हो जाएगी। प्लीज़ आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.